बिहार के अंदर अगले साल विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, लेकिन इन चुनावों से पहले अब बिहार की सियासत में उपचुनाव भी होना है और इस उपचुनाव से पहले ही बिहार के अंदर हर एक दिन नया हॉट टॉपिक निकलकर सामने आ रहा है। बिहार के अंदर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एनडीए की एक बड़ी बैठक बुलाई। इस बैठक के अंदर बहुत सी बातें हुई। अब इन बातों में से कुछ बातें निकलकर सामने आई हैं, जिसमें यह कहा गया है कि नीतीश कुमार ने इस बैठक के अंदर BJP के कुछ नेताओं को खुले तौर पर धमकाया है। नीतीश कुमार ने गिरिराज सिंह, संजय जायसवाल और विजेंद्र यादव, इन तीनों नेताओं को खुले तौर पर धमकाया है और साथ ही में इन नेताओं को गलत बयानबाजी ना करने की चेतावनी दी है। तो आप समझ सकते हैं कि नीतीश कुमार ने किस तरीके से अपनी नाराजगी इस बैठक के भीतर निकाली है। साथ ही साथ में गिरिराज सिंह और संजय जायसवाल को लेकर नीतीश कुमार ने ये तक कह दिया कि मैं जो पिछली बार दो बार दूसरे खेमे में गया, उसके पीछे का कारण ये जो नेता है वो रहे हैं। इशारों इशारों में नीतीश कुमार ने ये बात भी साफ कर दी कि ये लोग जिस तरीके की बयानबाजियां करते हैं उस कारण हमें दूसरे खेमे में जाना पड़ा था। तो आप समझ सकते हैं कि जैसे अभी कुछ उपचुनावों की जो तारीखें नजदीक आ रही हैं, फिर उसके बाद बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, तो इससे पहले ये देखा जा रहा है कि इन उपचुनावों को भी नीतीश कुमार इस तरीके से देख रहे हैं कि उपचुनावों में जो नतीजे सामने आते हैं उसके बाद भी नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं, जिससे बिहार की सियासत के अंदर कोई बड़ा खेला भी सामने आ सकता है। लेकिन इस बीच में बिहार की सियासत से और भी कुछ बड़े सवाल निकलकर सामने आ रहे हैं। उन सवालों को मैं एक एक करके आपके सामने रखूंगी और फिर उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि आखिर में ऐसा क्यों कहा जा रहा है, बार-बार ये सवाल बीच-बीच में बिहार की सियासत में उछाल क्यों मार रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहला सवाल, बिहार की सियासत के नीतीश होंगे बॉस। बिहार के अंदर विधानसभा चुनावों से पहले अब ये सवाल उठने लगा है कि क्या बिहार की सियासत के बॉस फिर एक बार नीतीश कुमार बनने वाले हैं, क्योंकि जैसे ही लोकसभा चुनावों से पहले हमने देखा था कि नीतीश कुमार अपना खेमा बदलकर एनडीए के साथ आ जुड़े थे। उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ दोनों उप मुख्यमंत्रियों ने भी शपथ ली थी। इस शपथ ग्रहण के बाद हमने देखा कि किस तरीके से BJP के एक उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, इनका एक बयान सामने आता है और इस बयान के अंदर कहा जाता है कि BJP बिहार के विधानसभा चुनावों को जीतेगी और साथ ही में कहा कि BJP की सरकार बनाना हमारा लक्ष्य है। और उसके बाद इस बयान के बाद सोचिए कि किस तरीके से बिहार की सियासत में भूचाल आ गया था। उसके बाद नीतीश कुमार के भविष्य लेकर भी तमाम तरह की आशंकाएं जतानी जाने लगी थी कि क्या नीतीश कुमार का भविष्य अब एनडीए में जाने के बाद खतरे में नजर आ रहा है, क्या नीतीश कुमार का गेम अब ओवर हो चुका है, क्योंकि कहा गया कि जिस तरीके से BJP पार्टी ने कई राज्यों के अंदर कई क्षेत्रीय पार्टियों का नामो निशान तक मिटा दिया, पहले उनके साथ वो जाकर मिलकर सरकार बनाती है, फिर उसके बाद धीरे-धीरे करके छोटी-छोटी पार्टियों को वो खत्म कर देती है, उनका नामो निशान मिटा मिटा देती है। इस बीच में अब जिस तरीके से नीतीश कुमार एनडीए की पूरी की पूरी कमान अपने हाथ में लेते नजर आ रहे हैं और बार-बार BJP के नेताओं को चेताते हुए नजर आ रहे हैं, ये अपने आप में अब सवाल बन गया है कि क्या नीतीश कुमार अब बिहार की सियासत के बॉस फिर एक बार बनने वाले हैं, क्योंकि गिरिराज सिंह के बयान के बाद जिस तरीके से उन्होंने गिरिराज सिंह को पीछे की कुर्सी पर बिठा दिया था और उसके बाद इस मीटिंग में से निकलकर सामने आया कि उन्होंने किस तरीके से BJP के नेताओं को, के जो कुछ नेता हैं उनको लेकर कहा कि इन्हीं लोगों की वजह से, उन्हीं को टारगेट करते हुए कहा कि इन्हीं लोगों की वजह से हमें दूसरे खेमे में जाना पड़ा था। तो अब आप समझ सकते हैं कि BJP नेताओं को किस तरीके से उनको एक बॉर्डर में, कहे कि एक लाइन में रखने की कोशिश नीतीश कुमार लगातार कर रहे हैं विधानसभा चुनावों को देखते हुए। ये अपने आप में अब ये एक प्रश्न बन गया है कि क्या नीतीश कुमार जो हैं वो बिहार के नए बॉस होंगे। अब दूसरा सवाल, बिहार में एनडीए मतलब नीतीश या कोई और? देखिए, अक्सर एनडीए को लेकर ये कहा जाता है कि BJP पार्टी की जिस भी राज्य के अंदर सरकार है वहां पर ड्राइविंग सीट पर कोई भी बैठे, लेकिन ड्राइविंग फोर्स जो है वो हमेशा BJP पार्टी के पास रहता है। जैसे कि महाराष्ट्र में हम जानते हैं कि वहां पर भले ही मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, लेकिन ड्राइविंग फोर्स पर BJP पार्टी है। ठीक उसी तरीके से बिहार के अंदर अब ये कहा जा रहा है कि बिहार के अंदर अब क्या ये समीकरण बदल सकते हैं, बिहार के अंदर क्या ड्राइविंग सीट और ड्राइविंग फोर्स जो है वो नीतीश कुमार ही संभालने के मूड में नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से बिहार के अंदर नीतीश कुमार लगातार हर एक चीज पर अपनी कड़ी निगाहें बनाए हुए हैं, जिस तरीके से गिरिराज सिंह की यात्रा पर उन्होंने और उनकी पार्टी ने कड़ा विरोध किया था और केंद्रीय सरकार के कई फैसलों से जेडीयू पार्टी जो है वो नदारद नजर आई थी, कई फैसलों का उसने जमकर विरोध किया था। तो कहीं ना कहीं अब ये देखा जा रहा है कि नीतीश कुमार जो है वो एनडीए को, एनडीए के अंदर जो एक बड़ा चेहरा है या कहीं एनडीए का मेन फेस बनने की वो बिहार के अंदर कोशिश कर रहे हैं और किसी भी तरीके से BJP के नेताओं को वो आगे आने की कोशिश नहीं करने देंगे। और ये इस बात से साफ हो गया कि चुनावों से पहले किस तरीके से उन्होंने एनडीए के सभी नेताओं के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी, चाहे वो उपचुनाव हो चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो। साथ ही साथ में इस बैठक के अंदर स्लोगन भी तय हुआ कि 2025 में फिर से नीतीश, ये स्लोगन इस बात पर भी मुहर की तरह देखा जा रहा है कि बिहार में एनडीए का मतलब ही अब नीतीश कुमार है। इस स्लोगन के साथ ही सीएम फेस को लेकर जो कयासों पर विराम लग गया और ये साफ हो गया कि एनडीए की ओर से नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे।
अब स्लोगन को लेकर ये बात कही गई, लेकिन क्या BJP इतनी आसानी से बिहार के अंदर नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनने देगी? ये भी अपने आप में एक बड़ा प्रश्न चिन्ह जो है वो बिहार के विधानसभा चुनावों तक बना रहेगा, क्योंकि BJP ये कहीं से कहीं तक नहीं चाहेगी कि जिस राज्य के अंदर उसकी सरकार है वहां पर उसके हाथों में वो ताकत ना रहे। लेकिन अब ये तो अभी आ, कहा जा सकता है कि अभी इसके लिए कुछ इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन जिस तरीके से स्लोगन तय कर दिया गया, एनडीए जो है, एनडीए के भीतर नीतीश कुमार जो है बिहार चुनावों की कमान संभालते हुए नजर आ रहे हैं, तो ऐसे देखते हुए लग रहा है कि नीतीश कुमार हो सकता है कि फिर एक बार मुख्यमंत्री बनने की दावेदारी ठोकेंगे। तीसरा सवाल, बिहार में किस आइडियोलॉजी पर फोकस करेगा एनडीए? देखिए, एक तरफ जहां हम देख रहे हैं कि BJP पार्टी अपनी हिंदूवादी नीतियों को अपनाती है और किस तरीके से BJP के कई नेता तर्क हिंदूवादी बयान देते हैं, दूसरे समुदायों को निशाना बनाने की कोशिश करते हैं, और किस तरीके से बिहार के अंदर जो अल्पसंख्यक समुदाय है वो नीतीश कुमार का एक बड़ा वोट बैंक है। तो अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल उठने लगता है कि एक तरफ BJP की आइडियोलॉजी नीतीश कुमार की आइडियोलॉजी से किस तरीके से मेल नहीं खाती है, तो बिहार के चुनावों में कौन सी आइडियोलॉजी किस पर भारी रहेगी? दोनों ही पार्टियों के अपने अपने अलग-अलग वोट बैंक है, तो कौन सा वोट बैंक किस पर हावी रहेगा? क्योंकि नीतीश कुमार लगातार अपने अल्पसंख्यकों को संभालने के लिए, अल्पसंख्यकों पर जो बयानबाजियां दी जा रही हैं उसके खिलाफ भी एक्शन लेते हुए नजर आए। किस तरीके से बिहार सरकार के अंदर ही जो BJP के दो बड़े नेता हैं उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हो जाती है, तो ये कहीं ना कहीं संदेश दिया गया कि BJP के नेता अगर इस तरीके की बयानबाजियां करेंगे तो बिहार के अंदर नीतीश कुमार ये सब सहने वाले नहीं हैं। क्योंकि बिहार में भी आइडियोलॉजी को लेकर एक लड़ाई की स्थिति बन गई है। खासकर गिरिराज सिंह की हिंदू स्वाभिमान यात्रा के बाद नीतीश कुमार की अगुवाई वाली जेडीयू इसके विरोध में खुलकर उतर आई थी। BJP ने भी गिरिराज की यात्रा को निजी बताकर इससे पल्ला झाड़ लिया, लेकिन इसे लेकर अटकलों का बाजार गर्म हो गया कि सूबे में किसकी आइडियोलॉजी चलेगी, नीतीश कुमार की, BJP की। नीतीश के आवास पर हुई एनडीए की बैठक में जेडीयू ने यह साफ कह दिया कि सूबे में उसकी ही आइडियोलॉजी चलेगी। बैठक में नीतीश कुमार ने नाम लिए बिना भागलपुर दंगों का जिक्र कर पीड़ितों को न्याय दिलाने, पेंशन देने जैसे कदम गिनाए, जो इसी तरफ इशारा माने जा रहे थे। एलजेपी का मतलब क्या एनडीए में चिराग है? तो चौथा सवाल यहाँ पर अब ये बनता है कि एलजेपी मतलब चिराग, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा कि पशुपति पारस की पार्टी को इस मीटिंग का न्योता ही नहीं दिया गया और इस न्योता ना दिए जाने के बावजूद पशुपति पारस की पार्टी ये कहती आई कि हम अभी भी एनडीए का हिस्सा है, जबकि पशुपति पारस जो है वो इससे पहले अमित शाह से भी मिलकर आए थे और अमित शाह से मिलने के बावजूद इस मीटिंग के अंदर पशुपति पारस की पार्टी को इनविटेशन ना देना और फिर उनका कहना कि हम इसको लेकर आला कमान से बात करेंगे, इस बारे में अभी हमें कोई ऐसी जानकारी नहीं थी। तो यानी आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से इस पूरी की पूरी मीटिंग के अंदर चिराग पासवान की पार्टी यानी चिराग पासवान की पार्टी एलजेपी रामविलास जो है उनकी उस पार्टी को इसमें न्योता दिया गया। हालाँकि खुद चिराग पासवान जो है वो इस पार्टी इस मीटिंग के अंदर नजर नहीं आए। उस पर भी लेकर कई सवाल उठने लगे कि क्या नीतीश कुमार और चिराग पासवान के संबंधों की जो कड़वाहट है वो अभी तक खत्म नहीं हुई है और क्या चिराग पासवान कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ेंगे जिससे वो नीतीश कुमार पर निशाना साध सके। तो अब बिहार के अंदर जो चिराग जो एलजेपी है उसको लेकर भी सवाल उठने लगे कि क्या एलजेपी का मतलब अब चिराग पासवान है, रामविलास पासवान एलजेपी वाली वही जो है वो असली एलजेपी है। तो ये तमाम तरह के सवाल उठने लगे। अब अंतिम और आखिरी सवाल, एक तरफ जहाँ एनडीए नीतीश कुमार के नेतृत्व में आगे के चुनाव लड़ने की रणनीति तय कर रहा है, इसे लेकर तमाम तरह की बातें जो हैं वो इस मीटिंग के अंदर तय की गई, लेकिन अब सवाल ये है कि अगर नीतीश कुमार अपने तेवर ऐसे ही दिखाते रहे, इसी तरीके से वो BJP की आइडियोलॉजी से अलग होकर अपनी बातें और अपनी चीजें जो है वो सामने रखते रहे। अब इस आखिरी सवाल में सबसे बड़ी चीज ये है कि BJP और नीतीश कुमार ये दोनों ही मिलकर इस बिहार के चुनावों में उतरेंगे और अगर ये दोनों साथ मिलकर नहीं उतरते तो क्या BJP पार्टी इतनी ज्यादा मजबूत है बिहार के अंदर कि वो अकेले के दम पर चुनाव लड़ सके? ये सबसे बड़ा सवाल है। और इस बीच में ये भी चीज है, क्योंकि पिछली बार हमने देखा कि पिछली बार के कई चुनावों में BJP को बिहार में उस तरीके की सम्मानजनक की जो स्थिति है वो उसकी नहीं देखी गई कि बिहार में BJP पार्टी खुद अकेले दम पर अपनी सरकार बना ले, क्योंकि हमने देखा कि BJP बिहार के अंदर अकेले सरकार तब भी नहीं बना सकी थी जब वो 2014 के चुनावों में विजय रथ पर सवार थी और बहुमत के साथ लोकसभा चुनावों में जीत कर आई थी। लेकिन उस समय जेडीयू का ग्राफ भी 2010 के चुनाव के बाद हमने देखा कि लगातार गिरा ही रहा। सरकार का चेहरा भले ही नीतीश कुमार रहे हों, लेकिन गठबंधन के सहयोगी हमेशा बदलते रहे। तो इसके बावजूद हमने देखा कि किस तरीके से 2014 हो चाहे 2019 हो, इन इन दोनों बार में भी BJP की स्थिति वो वाली स्थिति नहीं रही कि वो अकेले दम पर अपने चुनाव जीत सके। तो ऐसे में क्या BJP पार्टी को नीतीश कुमार की हर वो एक बात माननी पड़ेगी जो नीतीश कुमार कहेंगे? और अगर वो BJP पार्टी नहीं मानती है और नीतीश कुमार को ठिकाने लगाने की कोशिश करती है, नीतीश कुमार को साइडलाइन करने की कोशिश करती है, तो क्या ऐसे में नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला ले लेंगे? जिस तरीके से लोकसभा चुनावों से पहले वो इंडिया गठबंधन का साथ छोड़कर, दामन छोड़कर खुद को उन्होंने अलग कर लिया था, तो क्या ऐसे में नीतीश कुमार जो है वो कोई फिर बड़ा खेल या बड़ा दाव विधानसभा चुनावों से पहले भी चल सकते हैं? तो ये अपने आप में ही कुछ सवाल इस वक्त बिहार की सियासत के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। आप लोगों का इस बारे में क्या कुछ कहना है नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसे अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Online News Bharat. मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।